Welcome back दोस्तों, मैं हूं अभी डी पी एस कार्स के कश्मीरी गेट शोरूम में और अपने सामने खड़ी है टाटा nexon और ये रहने वाला है टाटा nexon का creative plus वाला वेरिएंट और ये रहेगा ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ में। सबसे पहले आपको ट्रांसमिशन जो है वो चेक करवा देते हैं, तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन वाला वेरिएंट जो है आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग कवर करने वाले हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं और कंप्लीट बात करेंगे इस पर्टिकुलर वेरिएंट की कि इस वेरिएंट में आपको कंपनी कौन कौन से फीचर्स ऑफर कर देती है, क्या इसके स्पेसिफिकेशंस रहने वाले हैं, प्राइस रेंज से लेकर के कलर ऑप्शंस तक, इंजन आउटपुट से लेकर के माइलेज तक, A to Z complete detail इस कार के बारे में आज के इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। अगर हम फ्रंट से बात कर लेते हैं इस कार के अंदर आपको क्या कुछ फीचर्स मिल जाते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पे चेक करेंगे तो आपको ऑटोमेटिक रेन सेंसिंग जो वाइपर्स हैं वो प्रोवाइड किए जाते हैं। नीचे की तरफ आते हैं, अपर ग्रिल आपको पियानो ब्लैक इंसर्ट के साथ जो है वो प्रोवाइड करी गई है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको डी आर एल जो है वो देखने को मिल जाती है, जो कि रनिंग कंडीशन में कुछ इस तरीके का लुक देती हैं। डी आर एल और इंडिकेटर दोनों पर ही अपना वर्क करती हैं। इसके अलावा नीचे की तरफ आते हैं तो हेडलाइट जो है वो आपको प्रोजेक्टर बेस्ड ऑफर करी गई है, जो कि L E D बेस्ड सेटअप रहने वाला है। फॉग लाइट वगैरह जो है इस मॉडल के अंदर नहीं आता। इसके अलावा दोस्तों इसमें आपको फ्रंट कैमरा जो है वो मिल जाता है, जिसकी प्लेसमेंट यहाँ पे रहेगी। फ्रंट पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं, जिसकी प्लेसमेंट आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। और लोअर पार्ट पे आते हैं तो यहाँ पे आपको एक व्हाइट कलर की जो स्किड प्लेट है वो देखने को मिल जाती है। तो ओवरऑल सामने से आपको काफ़ी कुछ फीचर्स जो है वो इस कार के साथ देखने को मिल जाते हैं। मूव करते हैं कार के साइड वाले पोर्शन पे और आपको बताते हैं कि साइड से क्या कुछ रहने वाला है। सबसे पहले यहाँ पे कंप्लीट कार का जो साइड व्यू है वो आप एक फ्रेम में चेक कर सकते हैं किस तरीके का आपको मिल जाता है। एलॉय व्हील आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे डुअल टोन डायमंड कट वाले, जो कि कंपनी टॉप वेरिएंट के अंदर भी ऑफर करती है। टायर सेक्शन रहने वाला है two one five slash sixty R sixteen का। फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक्स मिल जाती हैं। रियर में चलते हैं तो यहाँ पे आपको जो है वो ड्रम ब्रेक्स ऑफर करी जाती हैं, जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। इसके अलावा बॉडी के चारों तरफ आप देखेंगे तो आपको व्हील आर्च और बॉडी सेट क्लैडिंग जो है वो मिल जाती है और ग्राउंड क्लियरेंस कितनी कुछ रहने वाली है वो आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। Two hundred and eight M M की ग्राउंड क्लियरेंस जो है वो आपको टाटा nexon ऑफर कर देती है। इसके अलावा साइड बीडिंग वाला पार्ट भी आपको यहाँ पे ब्लैक और व्हाइट के कॉम्बिनेशन के साथ देखने को मिल जाएगा। ऊपर की तरफ आते हैं तो आउटसाइड रियर व्यू मिरर जो है वो आपको यहाँ पर पियानो ब्लैक फिनिश के साथ दिए गए हैं विद साइड टर्न इंडिकेटर्स और यहाँ पर भी आपको साइड व्यू कैमरास जो है वो प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी। इस कार के अंदर आपको three sixty degree surround view camera जो है वो सेटअप ऑफर किया जाता है। इसके अलावा कार का ए पिलर आपको ब्लैक फिनिश के साथ दिया गया है, सेम एज बी पिलर पे भी आप चेक कर सकते हैं और यहाँ पे सी पिलर भी आप देख सकते हैं। और विंडो लाइनिंग वाला पार्ट ये कंप्लीट आपको पियानो ब्लैक फिनिश के साथ जो है वो प्रोवाइड किया जाता है। आउटसाइड डोर हैंडल्स आपको बॉडी कलर के दिए जाते हैं with request sensing button. Rear door handle की प्लेसमेंट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। ऊपर की तरफ रहने वाली है सिल्वर और ब्लैक के कॉम्बिनेशन के साथ अपनी रूफ रेल और पीछे की तरफ आप यहाँ पे चेक करेंगे तो आपको यहाँ पे shark fin type radio antenna जो है वो प्रोवाइड किया गया है। बाकी दोस्तों कार का कंप्लीट रियर व्यू आप यहाँ पर एक फ्रेम में चेक कर सकते हैं किस तरीके का आपको देखने को मिल जाता है। रनिंग कंडीशन में आप यहाँ पर चेक करेंगे, सबसे पहले एल ई डी बेस्ड आपको रियर टेललाइट मिल जाती है जो कि कनेक्टेड फीचर के साथ आपको यहाँ पे प्रोवाइड करी गई है। कुछ इस तरीके का रहने वाला है इसका व्यू। और यहाँ पे आप चेक करेंगे तो अपना टाटा के लोगों के ठीक नीचे आपको यहाँ पे रियर कैमरे की जो प्लेसमेंट है वो देखने को मिल जाती है। इस मॉडल के अंदर रियर वाइपर भी आता है जो कि अंदर की तरफ हिडन रहता है। यहाँ पे आप वाइपर की प्लेसमेंट जो है वो चेकआउट कर सकते हैं। हालांकि इसमें आपको रियर डिफॉगर वगैरह जो है वो नहीं मिलते। यहाँ पे आप चेक करेंगे रियर रिफ्लेक्टर की प्लेसमेंट है, बॉडी कलर का बम्पर है ब्लैक इंसर्ट के साथ। इसमें भी आपको पार्किंग सेंसर जो है वो मिल जाते हैं और नीचे की तरफ अगेन यहाँ पे आपको व्हाइट कलर की स्किड प्लेट जो है वो प्रोवाइड करी गई है। बाकी दोस्तों बात कर लेते हैं अगर हम इस कार के अंदर मिलने वाले बूट और उसके स्पेस की कैसा कुछ रहने वाला है। तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कितना कुछ स्पेस जो है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाने वाला है। ऊपर की तरफ आपको पार्सल ट्रे जो है वो मिल जाती है और नीचे की तरफ देखते हैं तो यहाँ पे आपको जो बूट लाइट है वो भी प्रोवाइड करी गई है और स्टेपनी टायर की जो प्लेसमेंट है वो आपको नीचे की तरफ देखने को मिल जाती है। दोस्तों बात करें अगर हम इस कार के अंदर मिलने वाली कीज़ की, तो दो आपको यहाँ पर स्मार्ट कीज़ ऑफर करी जाती हैं जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। सिमिलर रहने वाली हैं दोनों ही, चार बटन के साथ आती हैं। एक बटन है अपना लॉक का, एक बटन है अनलॉक का। यहाँ से आप इसके बूट को रिलीज कर सकते हैं और यहाँ से अपनी फॉलो मी हेडलाइट के फीचर को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों मूव करते हैं कार के इंटीरियर में, आपको बताते हैं कि इंटीरियर से क्या कुछ फीचर जो हैं वो आपको इस वेरिएंट में मिल जाते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपने हैंडल पे चेक किया तो यहाँ पे आपको एक रिक्वेस्ट सेंसिंग बटन जो है वो मिल जाता है। अंदर की तरफ आप चेक करेंगे तो कार का जो कंप्लीट इंटीरियर है वो आपको डुअल टोन फिनिश के साथ देखने को यहाँ पर मिल जाता है। यही सेम कॉम्बिनेशन आपको इसके डोर पैनल्स और डैशबोर्ड के ऊपर देखने को मिल जाता है।
और जाता है।
यहाँ पे आप चेक करेंगे सबसे पहले डोर पैनल्स के फीचर्स को। सबसे ऊपर की तरफ आपको यहाँ पे आउटसाइड रियर व्यू मिरर को एडजस्ट और फोल्ड अनफोल्ड करने के लिए जो स्विच है वो प्रोवाइड किया जाता है। Inside door handle chrome finish के साथ रहने वाला है। चारों पावर विंडोज आपको मिल जाती हैं और अगेन आपको यहाँ पे एक वाइट इंसर्ट जो है वो देखने को मिल जाएगा। डोर आर्मरेस्ट वाले पार्ट के ऊपर आपको यहाँ पे एक सॉफ्ट टच जो है वो प्रोवाइड किया जाता है। नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पे अम्ब्रेला होल्डर, बॉटल होल्डर की जगह जो है वो मिल जाती है और स्पीकर जो है वो आपको दरवाजों में देखने को मिल जाएंगे। साइड एसी वेंट्स आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं, कुछ इस तरीके की फिनिश के साथ रहने वाला है। नीचे की तरफ कुछ इतना स्पेस है और क्योंकि अपने ऑटोमेटिक वेरिएंट रहने वाला है तो दो पैडल्स आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। कोने में आपको डेड पेडल जो है वो देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे अपना जो है कुछ इस तरीके से फ्यूल लिड ओपन करने के लिए एक लीवर जो है वो प्रोवाइड किया जाता है। तो दोस्तों बैठ चुका हूँ इस कार के ड्राइवर वाली सीट पर और यहाँ पर बैठने के बाद कैसा कुछ आपको व्यू देखने को मिल जाता है वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। अगर हम बात करें फीचर्स की, सबसे पहले डी कट शेप के साथ स्टीयरिंग व्हील आता है और यहाँ पे आपको इल्यूमिनेटेड डिस्प्ले जो है वो ऑफर करी जाती है। पुश बटन आता है, जैसे इसको हम प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आप चेक करेंगे कुछ इस तरीके का आपको इंटरफेस जो है वो देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, सबसे पहले इस तरफ आपको क्रूज और एम I D controls मिल जाते हैं और इस तरफ आते हैं तो ऑडियो एंड कॉलिंग कंट्रोल जो है वो आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। ऑटोमेटिक हेडलाइट्स आती है और यहाँ पे अपने वाइपर कंट्रोल जो है वो भी आपको मिल जाते हैं जो कि ऑटोमेटिक रेन सेंसिंग टाइप होते हैं। स्टीयरिंग व्हील को आप अपने कन्वीनियंट के हिसाब से टिल्ट एडजस्ट जो है वो कर सकते हैं, ये फीचर आपको यहाँ पर दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों आप बात करें हम इस कार के अंदर मिलने वाले इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की, तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं डिजिटल टाइप इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो है वो आपको ऑफर किया जाता है, जिसमें आपको काफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। लाइक इस साइड में आप देखोगे तो यहाँ पे आपको टैकोमीटर जो है वो मिल जाएगा, सेंटर में डिजिटल स्पीडोमीटर है, ट्रिप वगैरह की इन्फॉर्मेशन आप ले सकते हैं।
और इसके अलावा यहाँ पे आप चेक करोगे टेम्परेचर है, फ्यूल कितना है, उसकी आपको इंडिकेशन जो है वो देखने को मिल जाने वाली है। अगर आपने अदर इन्फॉर्मेशन एक्सेस करनी है, यहाँ पे बटन्स दिए गए हैं, इसकी हेल्प से जो है वो आप इन्फॉर्मेशन जो है अदर एक्सेस कर सकते हैं। सेंटर में आप देखेंगे ten point two five inch का जो अपना स्टीरियो है वो आपको मिल जाता है, जिसके अंदर आपको Android Auto Apple CarPlay connectivity जो है वो प्रोवाइड करी गई है। होम स्क्रीन आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं, Android Auto Apple CarPlay, climate, drive next, image viewer, इस तरीके से काफ़ी कुछ फीचर्स जो हैं वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाने वाले हैं। और इसमें आपको three sixty degree surround view camera भी मिलता है, जिसको आप दो तरीके से एक्सेस कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यहाँ पे एक बटन दिया गया है यहाँ पे डिस्प्ले के अंदर, और दूसरा आपको यहाँ पर ही बटन जो है वो देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कुछ इस तरीके का आपको जो व्यू है वो देखने को मिल जाता है। अब थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरे में क्या कुछ आपको मिल जाता है। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे एक आपको जो है ओवरव्यू देखने को मिल जाएगा, बर्ड व्यू, और जहाँ पे आप टैप करोगे, जैसे कि अभी आपको यहाँ पे फ्रंट व्यू जो है वो दिखा रहा है, टैप करेंगे रियर में, रियर का व्यू दिखाएगा। ये अपना राइट साइड का व्यू, ये अपना लेफ्ट साइड का व्यू, क्लियर विजन जो है वो आपको देखने को मिल जाएगा। थ्री डी मोड में अगर आपने चेक करना है तो वो भी आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। कुछ इस तरीके का व्यू जो है वो आपको देखने को मिल जाने वाला है। बाकी ऑब्जेक्ट अगर आपके नियर बाय है तो वो आपको कुछ इस तरीके से जो है वो इंडिकेट भी करता है। तो ये बात हो गई कंप्लीट इस कार के इंफोटेनमेंट सिस्टम और अपने three sixty degree surround view कैमरे की। इसके अलावा दोस्तों डैशबोर्ड की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, डैशबोर्ड आपको मल्टीपल लेयर के साथ देखने को मिल जाएगा। लाइक अपर लेयर यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको एक जो इंसर्ट है वो देखने को मिल जाता है, सिल्वर इंसर्ट दिए गए हैं। अगेन एक लोअर पार्ट पे आप यहाँ पे चेक करोगे एक इंसर्ट आपको जो एक देखने को मिल जाता है ऑफ वाइट कलर के साथ, जिसके ऊपर आपको थ्रेडिंग वगैरह जो है वो सब देखने को मिल जाती है। नीचे की तरफ आते हैं, डिजिटल टाइप आपको यहाँ पे जो है कंप्लीट अपने automatic time climate control control जो है वो प्रोवाइड किए जाते हैं। और इसके अलावा यहाँ थ्री सिक्सटी का बटन है, यहाँ से लॉक अनलॉक का बटन है, बूट को रिलीज कर सकते हैं और अपना वार्निंग हज़ार्ड लाइट का जो स्विच है वो आपको यहाँ पे मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ यहाँ पे आप चेक करेंगे फाइव वोल्ट का चार्जिंग पोर्ट है, एक यू एस बी पोर्ट है और यहाँ पे एक बारह वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट जो है वो आपको मिल जाता है। ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन वाली कार है तो यहाँ पे इसका गियर लीवर जो है वो आप चेक कर सकते हैं। इस मॉडल के अंदर आपको तीन मोड मिल जाते हैं, इको, सिटी और स्पोर्ट, जिसको आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। पार्किंग ब्रेक लीवर अपना क्रोम टिप के साथ रहेगी। यहाँ पे आप चेक करेंगे ट्विन कप होल्डर्स है, यहाँ पे भी कुछ इतना स्पेस जो है वो आपको मिल जाता है। ऊपर की तरफ आते हैं, ड्राइवर साइड जो अपना सनवाइजर है उसमें आप चेक करेंगे तो अपना टिकट होल्डर मिल जाएगा। In side rear view mirror जो है वो आपको मिल जाता है। Automatic day night I R V M, L E D based आपको कैबिन लाइट जो है वो प्रोवाइड करी जाती है। यहाँ पे अपनी माइक की प्लेसमेंट जो है वो रहने वाली है। को ड्राइवर साइड सनवाइजर है जिसके अंदर आपको यहाँ पे एक वैनिटी मिरर मिल जाता है एंड क्लासिकल टाइप के ग्रैब हैंडल जो है वो आपको प्रोवाइड किए गए हैं। ये वाला वेरिएंट जो है वो विदाउट सनरूफ है। अगर आपने सनरूफ वाले वेरिएंट में जाना है तो उसका भी ऑप्शन आपको मिल जाता है, वो आता है creative plus सनरूफ के नाम से, आप उस वेरिएंट को परचेस कर सकते हैं। ये विदाउट सनरूफ जो है वो रहने वाला है। दोस्तों बात करें अगर हम सीट्स की तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं फुल फैब्रिक सीट अपहोल्स्ट्री जो है वो आपको यहाँ पर ऑफर करी जाती है, जिसमें आप चेक करेंगे दोनों ही आपको फ्रंट के हेडरेस्ट एडजस्टेबल टाइप के जो है वो प्रोवाइड किए गए हैं। सीट एडजस्टमेंट की अगर हम बात करें तो यहाँ से आप इसको जो है हाइट को अप एंड डाउन कर सकते हैं, यहाँ से आपको रिक्लाइन एंगल सेट करने का ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ से आप इसको फॉरवर्ड बैकवर्ड जो है वो कर सकते हैं। दोस्तों हम मूव करते हैं कार के सेकंड रो में और आपको बताते हैं कि सेकंड रो से आपको क्या कुछ फीचर्स जो है वो मिल जाते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे डोर की ओपनिंग कितनी कुछ रहने वाली है वो आप चेकआउट कर सकते हैं।
और फ्रंट की तरह ही रियर डोर्स पे भी आपको सेम कॉम्बिनेशन जो है कलर थीम का देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर क्या कुछ रहने वाला है, सबसे पहले आप देखोगे सॉफ्ट टच आपको इस वाले पार्ट के ऊपर जो है वो प्रोवाइड किया जाता है। अगेन वाइट इंसर्ट है, inside door handle chrome finish के साथ रहने वाला है। रियर डोर चाइल्ड लॉक का जो बटन है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा डोर पॉकेट्स में आपको बॉटल होल्डर और स्पीकर की प्लेसमेंट जो है वो देखने को मिल जाती है। अंदर की तरफ कितना कुछ स्पेस रहने वाला है अगर हम उसकी बात करें, फर्स्ट ऑफ ऑल आप यहाँ पे चेक करेंगे फैब्रिक सीट अपोस्ट्री जो है वो आपको यहाँ पर भी प्रोवाइड करी गई है और दोनों ही आपको यहाँ पे एडजस्टेबल टाइप के हेडरेस्ट जो है वो मिल जाते हैं। अंदर की तरफ स्पेस आपको काफ़ी ठीक ठाक जो है वो देखने को मिल जाता है अकॉर्डिंग टू सेगमेंट। तो रियर सीट में आपको स्पेस की कोई कमी महसूस नहीं होने वाली, यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। और अच्छी बात क्या रहेगी कि यहाँ पे आपको रियर ए सी वेंट जो है वो भी मिल जाता है, जिसको आप अपने हिसाब से कुछ इस तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं। रियर चार्जर जो है वो आपको प्रोवाइड किया जाता है बारह वोल्ट का सॉकेट, लेकिन उसकी प्लेसमेंट यहाँ पर नहीं होती, उसकी प्लेसमेंट होती है अपनी यहाँ पर, आप चेक कर सकते हैं। आपको बारह वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट जो है वो यहाँ पर प्रोवाइड किया जाता है। इसके अलावा दोनों ही साइडों में आप देखेंगे तो कोलैप्सिबल टाइप के ग्रैब हैंडल्स हैं, जिसमें आपको कोट हुक मिल जाता है। दोनों साइडों में जो है वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो ये सब फीचर रहने वाले हैं इस कार के सेकंड रो। बात करते हैं दोस्तों इस कार के अंदर मिलने वाले इंजन और उसके स्पेसिफिकेशन की, तो आपको वन पॉइंट टू लीटर का turbo charge Revotron petrol engine offer किया जाता है, जो कि एक थ्री सिलेंडर इंजन है। ये इंजन अठासी पॉइंट दो किलोवाट की पावर और एक सौ सत्तर न्यूटन मीटर का टॉर्क जो है वो प्रोड्यूस करके आपको देता है। बात करें इस वेरिएंट के प्राइसिंग की दोस्तों, तो ये अपना creative plus A M T transmission वाला वेरिएंट है, जो कि एक शोरूम कॉस्ट करता है twelve lakh forty nine thousand nine hundred ninety rupees का। बाकी ऑन रोड कॉस्टिंग के लिए आप नीचे दिए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या आप विजिट कर सकते हैं डी पी एस कार्स के कश्मीरी गेट शोरूम में। इस कार की rest details like colour options, mileage और Safety Features को मैंने डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया है, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। बाकी आज के इस वीडियो के अंदर इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।